जहां बिजली की बदहाली से मंत्री जी परेशान हैं और रात में बिजली व्यवस्था का जायजा लेने के लिए ऊर्जा मंत्री निकल पड़े और आधी रात में जायजा लेने के लिए ऊर्जा मंत्री pradhuman singh tomar निकल पड़े और रात में डीडी नगर शताब्दीपुरम इलाके में डोर टू डोर जाकर उन्होंने बिजली के स्टेटस का जायजा लिया। दरअसल डीडी नगर और शताब्दीपुरम इलाकों में कटौती की लगातार शिकायतें मिल रही थी। पुरानी केबल और फॉल्ट से भी बिजली व्यवस्था प्रभावित हो रही थी। ऊर्जा मंत्री ने अफसरों को फटकार लगाते हुए केबल बदले जाने के निर्देश दिए। इलाके में 3 से 5 घंटे हर रोज बिजली की कटौती हो रही है और घोषित और अघोषित कटौती होने से लोग परेशान हैं और यहां पर इस परेशानी का हल निकालने के लिए मंत्री महोदय रात में ही सड़क पर निकल पड़े और पावर कट को दुरुस्त किए जाने के लिए अधिकारियों को उन्होंने न सिर्फ निर्देशित किया बल्कि फटकारा कि आखिर ये क्या हो रहा है। आधी रात में जायजा लेने के लिए ऊर्जा मंत्री pradhuman singh tomar डीडी नगर शताब्दीपुरम इलाकों में डोर टू डोर जाकर जांचने लगे कि क्या आपके घर में बिजली आ रही है। और यह खबर इंदौर से, जहां बजरंग दल पर हुए लाठीचार्ज के बाद डीसीपी जोन 3 धर्मेंद्र सिंह भदौरिया को हटा दिया गया है। डीसीपी भदौरिया को आरएपीटीसी किया गया है और तैनात। दरअसल बजरंग दल के प्रदर्शन के दौरान ये लाठीचार्ज हुआ था, जहां गुरुवार रात को बजरंग दल ने प्रदर्शन किया था और इस प्रदर्शन के दौरान हुए लाठीचार्ज पर एक्शन लेते हुए डीसीपी जोन 3 धर्मेंद्र को हटा दिया। डीसीपी भदौरिया को यहां पर आरएपीटीसी किया गया और बजरंग दल के प्रदर्शन के दौरान यह हुआ था लाठीचार्ज। गुरुवार रात बजरंग दल ने इसमें प्रदर्शन किया था और इंदौर से यह पूरा मामला सामने आया। बजरंग दल पर हुए लाठीचार्ज को लेकर कार्रवाई की गई है और आपको बता दें कि इस लाठीचार्ज से जो शिकायत है वो दर्ज कराई गई थी बजरंग दल के कार्यकर्ताओं की तरफ से और इंदौर से पूरा मामला सामने आया था जब। और अब फिलहाल आपको बता दें कि बजरंग दल पर हुए लाठीचार्ज के बाद अब बड़ी कार्रवाई की गई है। डीसीपी जोन 3 धर्मेंद्र सिंह भदौरिया को हटाया गया। डीसीपी भदौरिया को आरएपीटीसी किया गया तैनात। बजरंग दल के प्रदर्शन के दौरान ये लाठीचार्ज हुआ था। गुरुवार रात को ये प्रदर्शन किया गया था बजरंग दल की तरफ से और इस प्रदर्शन को रोकने के लिए यहां पर कार्रवाई करते हुए आपको बता दें कि डीसीपी भदौरिया को आरएपीटीसी तैनात किया गया है। बजरंग दल के प्रदर्शन के दौरान ये लाठीचार्ज किया गया था और ऐसे में इस प्रदर्शन में कार्रवाई करते हुए पुलिस अधिकारी को हटाया गया है।
और मुरैना से बड़ी खबर आपको बता दें, Gwalior से दिल्ली जा रही एक स्लीपर बस हादसे का शिकार हो गई। यात्रियों से भरी ये तेज रफ्तार बस ट्रक में जा घुसी और हादसे में 3 यात्रियों की मौत हो गई। 7 की हालत बेहद गंभीर बनी हुई है और इस हादसे में 3 लोगों की जान हलाक हो गई। आपको बता दें कि इस हादसे की वजह से 7 लोगों को चोट आई है। सराय छोला थाना क्षेत्र के नेशनल हाईवे 44 का ये पूरा मामला है जहां पर हादसा पेश आया। दरअसल घायलों को इलाज के लिए जिला अस्पताल भेजा गया है और आपको बता दें कि हादसे का शिकार हुई यात्री बस तेज रफ्तार में जा रही थी और एक ट्रक में जा घुसी और इस हादसे में 3 लोगों की मौत हो गई, जबकि इस हादसे के चलते 7 लोगों को चोट आई है। और यह खबर सतना से, जहां पर एक मनचले की धुनाई की गई। आपको बता दें, अपने ही दोस्त की पत्नी पर छींटाकशी करने के आरोप में इस शख्स को महिला ने जबरदस्त पीटा। दरअसल दोस्त की बीवी को अपशब्द कह रहा था, अश्लील बातें उससे कर रहा था और महिला ने चप्पल उतारकर जबरदस्त उसकी धुनाई कर दी और यहां पर ये नजारा देखने वालों की भीड़ लग गई। हालांकि जब यहां मजमा लगा तो आरोपी मौके से भाग निकला। पुलिस ने इस पूरे मामले में कार्रवाई इसलिए नहीं की क्योंकि इस मामले की शिकायत ही पुलिस को नहीं दी गई। मैहर घंटाघर चौराहे की ये पूरी घटना बताई जा रही है। और रायपुर से एक बड़ी खबर आपको बता दें, जहां बस टर्मिनल में पुलिस ने एक्शन लेते हुए ट्रैवल एजेंट्स के खिलाफ कार्रवाई की। 20 बस ट्रैवल एजेंट्स की दुकानों को सील किया गया और बस टर्मिनल में पुलिस का बड़ा अभियान। आपको बता दें कि ट्रैवल एजेंट्स की दुकानों को सील किया गया। 1, 2, 4, 5, 10, 11 नहीं बल्कि पूरी 20 ट्रैवल एजेंट्स की दुकानों को सील किया गया। सड़कों पर यातायात इससे प्रभावित हो रहा था और पार्किंग की अलग से व्यवस्था, बिना लाइसेंस बुकिंग, ये सब कारण इसके पीछे रहे। एजेंट्स के खिलाफ कार्रवाई के निर्देश दिए जा चुके हैं और दुकानों को बंद किया जा चुका है। और यह खबर रायपुर से सामने आई, जहां इंस्टाग्राम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर दोस्ती हुई और उसके बाद दुष्कर्म और एक अश्लील वीडियो बनाकर महिला को ब्लैकमेल किया जा रहा था और ब्लैकमेल करने वाले आरोपी इफ्तार खान को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि मोहदापारा पुलिस ने इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर होने वाली दोस्ती का अंत अमूमन यही होता है और इस तरह की एक और मामले में वही परिणाम।
पेंड्रा में कोयले से लदा एक ट्रक अनियंत्रित होकर पलट गया। बता दें कि गेवरा से ये कोयला लेकर जैतहरी जा रहा था ट्रक और गाय को बचाने के दौरान यह अनियंत्रित होकर पलट गया और इस हादसे में ट्रक का ड्राइवर भी घायल हुआ बताया जा रहा है। कोयला से लदा गेवरा से कोयला लेकर जैतहरी जा रहे इस ट्रक के दुर्घटनाग्रस्त होने का मामला। गाय को बचाने के दौरान अनियंत्रित होकर यह ट्रक पलट गया। हादसे में ट्रक ड्राइवर भी घायल हो गया और कोयले से लदा हुआ यह ट्रक अनियंत्रित होकर पलट गया। और बढ़ते आगे कोरबा से एक बड़ी खबर आपको बता दें, घर में भीषण आग लगने का मामला। सिलेंडर फटने से यह आग लगी थी और आग पर वक्त रहते काबू पा लिया गया है। और यहां पर राहत की बात यह है कि कोई हताहत यहां नहीं हुआ इस हादसे में और कोई जनहानि नहीं हुई, ये एक बड़ी राहत की बात है। और लेकिन आग की लपटें देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी भयानक ये आग रही, लेकिन सभी की जान बच गई। परिवार वालों ने वहां से भागकर किसी तरह से अपनी जान बचाई, ये एक राहत की बात है। दरअसल आग पर काबू पा लिया गया है और आग बुझाने के लिए मौके पर फायर ब्रिगेड की टीम पहुंची और तेजी से आग बुझाई गई। और आग की लपटें जो तस्वीरों में उठ रही आप देख रहे हैं, ये बेहद डरा देने वाली तस्वीर है, जबकि परिवार ने वहां से भागकर किसी तरह से अपनी जान बचाई। और Gwalior में एसएएफ की सेकंड बटालियन में चोरी से हड़कंप मच गया। दरअसल कंपू स्थित एसएएफ की मयूर कोऑपरेटिव सोसाइटी की कैश पेटी चोरी हो गई थी। कैश पेटी में 4,43,000 रुपए की नकदी और कुछ रसीदी टिकट थे। पूछताछ में यह खुलासा हुआ कि रात को सिपाही कप्तान पाल ड्यूटी पर था और जब सिपाही कप्तान से पूछताछ की गई तो उसने कैश पेटी चोरी करना कबूल किया। कंपू थाने में लोक संपत्ति चोरी का केस दर्ज होने के बाद आरोपी सिपाही कप्तान पाल को गिरफ्तार कर लिया गया है।